असाम लेकूं फ्रेंट्स वेलकम बैक टू साधियास केचेन उम्मीद करती हूँ आप सब हैरियर से होंगे आज चो मैं आपके साथ रेस्पी शेयर करूंगी वो है है हैदराबादी चिकन बोनलेस हांडी की जिसको आप लंच और डिनर दोनों में बना सकती हैं चले आएं दे चीकन को मैंने चूले पर रख लिया है और फ्लेम को आन कर लिया है हम में इसके अंदर एक कप ऑईल शामिल करूंगी आफ झाल करने और इसके अंदर में 1 टेबल स्पून लसन अदरग का पेश शामिल करूंगी अब इस लसन अदरग के पेश को ओईल के अंदर हम धोड़ा सा करकर आएंगे अब यहाँ पर हम 1 किलो बोनलेस चिकन को शामिल करेंगे बोनलेस चिकन शामिल करने के बाद अब हम इसको इतना भूनेंगे के चिकन का पानी खुश्क हो जाएं यहाँ पर चिकन का पानी खुश्क हो चुका है अब मैं इसके अंदर टमाटर का पेश शामिल करूंगी यहाँ पे मैंने चार बड़े अदर टमाटर लिये थे और उनका पेस्ट बना लिया था टमाटर शामिल करने के बाद आप में इसके अंदर मसाले शामिल करूंगी एक और आदा चमच इसमें हम पिसी वी लाल मिर्चों का शामिल करेंगे एक खाने का चम्मच इसमें हम पिसा वा सूका धनिया शामिल करेंगे एक और आदा चाय का चम्मच हम इसके अंदर नमक शामिल करेंगे आप नमक और मिच का इसमाल अपने टेस्के कोडिंग कर सकती है एक खाने का चम्मच इसमें मैंने साबस सफैस जीरे का शामिल किया है आदा चाय का चम्मच इसमें हम हल्दी शामिल करेंगे एक चाय का चम्मच इसमें हम काली मिर्चों का पाउडर सामिल करेंगे अब इन तमाम मसालों को हम चिकन के साथ अच्छी तरह भून लेंगे ताके जो मसालों को एक कच्छा पन होता है वो दूर हो जाए यहाँ पर चिकन मसालों के साथ अच्छी तरह भून चुका है अब मैं इसके अंदर आदा कब दही का शामिल करूंगी अब हम इसको दही के साथ एक मिनट के लिए भूनेंगे यहाँ पर चिकन को मैंने दही के साथ अच्छी तरह भून लिया है अब मैं इसके अंदर आठ हदस साबत गोल लाल मेचे शामिल करूंगी चार खाने के चमच इसके अंदर हम करीम के शामिल करेंगे अब थोड़ा सा इसके अंदर हम चमचे को हिलाएंगे एक चाई का चमच इसमें हम लीमू का रश शामिल करेंगे लीमू का रश शामिल करने के बाद अम में इसके अंदर एक खाने का चमच बारीक कटा वहरा धनिया शामिल करूंगी एक चाय का चम्मच इसके अंदर हम गरम मसाले का शामिल करेंगे थोड़ी सी लंबाई में कटीवी यदरक शामिल करेंगे थोड़ी सी बारी कटीवी हरी मिचें शामिल करेंगे अब इन सब चीजों को हम इसमें शामिल करने के बाद अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अब यहाँ पर ही इसको हम हलकी आज पर एक मिनिट के लिए कवर करके दम पर रख देंगे यहाँ देखें फैंस हमारी हैदराबादी चिकन बोलनेस हांडी बनके त्यार हो चुकी है आप इसको रोटी और चावल दोनों के साथ सर्फ कर सकती है और यह बहुत ही मजदार बनके त्यार हुई थी आप इस रेस्पी को जरूर ट्राइ कीचेगा इंशाला आपको पसंद आएगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है इसे लाइक और शेयर कीचेगा और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ अला हाफिज